हलो फ्रेंट्स स्वागत है आपका हमारे चैनल इन्वेस्मेंट के बाजार पर और इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं सेल शेयर के उपर दोस्तों रिजल्ट्स निकल कर आये कल के दिन सेल के और रिजल्ट्स थोड़े निराशा जनक थे कंपनी का जो प्रॉफित है वो थुड़ा कम होता हुँआ देखने को मिला जिसके चलते दोस्तों शेयर आपको गिरता हुआ देखने को मिला अब ये 90 रुपे का अगड़ा शेयर कब छूता हुआ देखने को मिलेगा क्या गिरावट जो है वो शेयर में कंटीन्यू होती भी देखने को मिलेगा और क्या होंगे कल क्या नी 12 ऑगस्ट के टागेट तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगा दोस्तों तो चलिए दोस्तों शुरू करते है सबसे पहले फ्रेंड आपना आगए है सेल के आर्टिकल पर सेल क्यूवन रिजल्स नेट प्रॉफिट डिकलाइन सेवेंटी नाइन परसेंट तो एट हंड़न फोर करोड रिवेंड्यू राइज इस सिस्टीन परसेंट तो कंपनी का जो रिवेंड्यू है इसी बीच आगर स्टॉक की आज की क्लोजिंग की भी बात कर ले तो डेफिनेटली आज क्लोजिंग बहतर आती भी देखने को मिली है क्योंकि दोस्तों कल के दिन 80 रूपे के उपर स्टॉक ने क्लोजिंग दे दी थी और आप देख सकते हैं प्रिवेस टोस था 79.90 और आप देख सकते हैं आज के दिन स्टॉक लगबग 78 रुपीज तक फिसल गया था लेकिन काफी अची रिकावरी एंड में शेयर करता हुआ देखने को मिला और आप देख सकते हैं यह महीना सेल शेयर का रहतावा देखने को मिला है 10% से ज्यादा का रिटन दूस्तों सेल कमाती भी देखने को मिलिए और आज के अगर आप ओपनिंग भी देखे तो आप देख सकते 10 पैसे मात्रे नीचे ओपन होता है लेकिन धीरे-धीरे stock आपको draw करता हुआ देखने को मिलता है drawdown होता हुआ देखने को मिलता है stock में But hopes ओ दोस्तों गिरावट जो थी वो आज चुकी है आज के दिन short build-up जो हुआ था short में अब वो खतम होता वहा देखने को मिलेगा और कल से again stock आपको rally resume करता हुआ देखने को मिलेगा आप देख सकते हैं आज के दिन मेटल इंडेक्स में विलकुल flat काम का जुआ उसके बावजूद भी share गीरता हुआ यूद ते नगें को मिले, देखने को मिलेगा और आप देख स करें मार्केट की तो मार्केट ने आज एक बढ़िया क्लोजिंग डिये अब देख सकते हैं सेंसेक्स निफ्टी बैंक निफ्टी और अ किपल की देह == एंडेक्स इंस अधी इंडेक्स में आज एक बढ़िया मोमेंटम बनता हुआ देखने को को मिलिए और आप देख सकते हैं जब भी स्टॉक गिरता है तो वॉल्यूम बढ़ती है यानि कि लोगों का पार्टिसिपेशन बढ़ता है लोग डिप में खरीदने के लिए स्टॉक को तैयार है क्योंकि मुमेंटम काफी जादा है आज 78 हुआ है आने वाले एक हफते बाद 85 90 भी हो सकता है यह जैसे आप से स्टॉक में मुमेंटम है तगड़ा अगर बात करें आज की क्लोजिंग की तो मिड रेंज में शेयर क्लोजिंग देने में काम्याब रहता हुआ देखने को गला है और आप देख सकते हैं बावन अफ्तों की रेंज लग बग 63 रुपीज का 52 का 52 वीक लो एंट 137 रुपीज का 52 वीक खाई है स्टॉक अभी काफी नीचेट कर रहा है आप देख सकते हैं लग बग 60% से जादा का करेक्शन दोस्तों स्टॉक में आ चुका है फ्रम इट 52 वीक खाई तो आप देख सकते हैं तो इस करेक्शन में बाइंग जरूर करनी चा करोड की आज की दिन दिलिवरी वॉल्यूम आती वी देखने को मिली है और कल के जिन दो दिलिवरी थी वह लगबग 30% की थी तो दिलिवरी बढ़ती वी देखने को मिल रही यह काफी बढ़िया पॉजिटिव साइन है अब देख सकते हैं कंपनी के में रिजल्ट के करोड के च्छार 500 deposit से सीधे 1000 करूड के profit यह पिर दोस्तों आप पेसेными कमपनी के अच्छा पर यहे च्छेएंदे अपनी का म कश करती आपको बला अगेक्मनी काいました recursos तो दोस्तों सपोर्ट नंबर जो वन था वो अब रजिस्टन का काम करेगा स्टॉक में तो अब दोस्तों कल के दिन 78 रूपीज 20 पैसे जी हां इस लेवल के उपर अगर शेयर जाएगा तो एक बड़िया तेजी आपको स्टॉक के अंदर बनती भी देखने को बिल सकती है एं बड़िया मोमेंटम मन सकता है आज की क्लोजिंग 78 रूपीज 85 पैसे परे तो यह 78 रूपीज 20 पैसे जो है वो अब स्टॉक के सपोर्ट का काम करेगा रजिस्टेंस वाइड अगर बात कर तो 81 रूपीज 83 रूपीज यह तुनों रिस्टेंस आएंगे और होप सो कल के दिन आई थिंग सो मार्केट फिर्स आपको तीजी करते वे देखने को मिल सकते और मुझे लगता है कि कल के दिन जो मेटल इंडेक्स है वो आपको आउट ओफर्म करके दिखाने वाला है और 83 रूपीज तक का लेवल मुझे लगता है कल के दिन आपको सेल शेयर में आतावा दे हिस्दारी घटाई है एफ यह इसने 0.36% से अपने हिस्दारी घटाई है तो सब की हिस्दारी घटाना यह एक पॉजिटिव सिगनल स्टॉक में नहीं है तो चलिए दोस्तों आप स्टॉक के चार्ट पर चलते और अब कल के और आने वाले एक से दो हफ्तों के टागेट पर चर्चा करते हैं तो फ्रेंड अपन स्टॉक के चार्ट पर आगे हैं सबसे वहले मैंने 6 मंच का चार्ट खुला है क्योंकि 6 मंच पर कंपनी के आपको स्तेती नजर आ रही है आप देख सकते हैं लगबग शेयर 110 रुपीज के लेवल पर था एप्रेल महिने में और फिर अगर यहां से तीक होती है तो रिकवरी तो शेयर करके दिखाएगा और वह रिकवरी एक वी शेप की रिकवरी होगी उसमें शेयर आपको डेफिनिटली 110 रुपीज तक का लेवल दिखा सकता है उसमें कंपनी का कॉटर ली रिजल्स का बड़ा हाथ होगा अभी जैसे कंप अगरों का इंपैक्ट जो है वो स्टील काउंटर सेल में काफी पड़ता हुआ देखने को मिलता है अगर तीन मैनो के चार्ट पर भी चले तो तीन मैनो के चार्ट पर एक अच्छी तेजी आपको देखने को मिलें लोग भग 65 रुपे का शेयर असी रुपे होता हुआ देखने को मिलेगा तो बड़ीया मोमेंटम आपको बंदावीव देखने को मिलेगा स्टॉक के अंधर तो अब मैं बात करूंगा दोस्तो आने वाले दो हफतो के लेवल की दोस्तो मेरी यही सलह ना पोजीचनल यह この यह आप इस टॉकक को के दिन अगर यह शेर आपको 79 ृपीड 20 पैसे के उपर मिलता भाई देखने को मिले तो जरूर इसको बाय करकर चले और कल के दिन जो मैं ठार्ट होगा पहला डार्गेट होगा हेटीवन का दूसरा लाजट होगा office रागेट तक के टागेट के लिए सेल शेयर में आपको खहिदारी के चलना है और बढ़िया मोमेंटम आपको कल के दिन स्टॉक में देखने को मिल जाएगा शॉट कवरिंग जरूर आपको स्टॉक में आती भी देखने को मिल जाएगी तो थैंक यू फ्रेंड्स फर वाचिंग दिस वीडियो अगर वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक करें शियर करें सब्सक्राइब करें दोस्तों थैंक यू फ्रेंड्स